ओम शांति। आज 19 जुलाई 2021 के बाबा के मधुर महावाक्य सुनेंगे। और aaj ki murli में बाबा ने हम बच्चों का फाउंडेशन मजबूत करने का आधार बताया है। सबसे पहला आधार बाबा ने बताया कि तुम बच्चों का फाउंडेशन मजबूत करने के लिए जितना जितना देही अभिमानी स्थिति को बढ़ाते जाएंगे उतना अपने फाउंडेशन को मजबूत कर सकेंगे। दूसरा बाबा ने कहा, आत्मा का स्वधर्म शांति है। जितना स्वधर्म में स्थित होकर के डेड साइलेंस का अनुभव करेंगे या स्वीट साइलेंस का अनुभव करेंगे, उतना अपना फाउंडेशन मजबूत होता जाएगा। तीसरा बाबा ने कहा कि बच्चे, पवित्रता के आधार से ही तुम्हारा फाउंडेशन मजबूत होगा, तभी संपूर्ण पावन बन सकेंगे। और चौथी बात बाबा ने कहा, बच्चे अशरीरी होकर के बैठ जाओ, डीप साइलेंस का अनुभव करो, यही हमारे फाउंडेशन को अचल अडोल बना देगा। तो सुनते हैं आज बाबा के मधुर महावाक्य। ओम शांति। मीठे बच्चे, जीते जी इस शरीर से अलग हो जाओ, अशरीरी बन बाप को याद करो। इसको ही कहा जाता है डेड साइलेंस। प्रश्न है, तुम बच्चे अभी अपना फाउंडेशन मजबूत कर रहे हो, मजबूती किस आधार से आती है? उत्तर है, पवित्रता के आधार से। जितना जितना आत्मा पवित्र अर्थात सच्चा सोना बनती जाती, उतनी मजबूती आती। बाबा अभी स्वराज्य का फाउंडेशन इतना मजबूत डालते हैं जो आधा कल्प उस फाउंडेशन को कोई हिला नहीं सकता, तुम्हारे राज्य को कोई छीन नहीं सकता। तो अचल अडोल निर्भय स्वराज्य हमें बाबा देता है। aaj ki murli का गीत है ओम नमः शिवाय। ओम शांति। बाबा कहते हैं मुझे याद करो, अर्थात अशरीरी बनो, अर्थात डेड साइलेंस।
डीप साइलेंस। जैसे मनुष्य मरते हैं तो डेड साइलेंस हो जाती है। कहते हैं इनका शरीर शांत हो गया, शरीर और आत्मा अलग हो गई, खत्म हो गया। यहाँ भी तुम बच्चे जब बैठते हो तो इसको डेड साइलेंस कहा जाता है। जीते जी अशरीरी बन जाओ, अपने को आत्मा समझो। फर्स्ट आधार है फाउंडेशन को मजबूत करने का। अपने को आत्मा समझो, बाप को याद करो। तुम जानते हो ये सच्ची शांति है। वो लोग शांति को नहीं जानते, डेड साइलेंस का अर्थ तो जानते ही नहीं। डेड साइलेंस क्यों कहते हैं? याद दिलाते हैं वह मर गया, शांत हो गया, तुम भी मर जाओ, जीते जी मर जाओ, इस देह और देह की दुनिया से दूर अशरीरी होकर चले जाओ, तुम भी शांत हो जाओ। बड़े बड़े लोग गांधी की समाधि पर जाते हैं, वहां जाकर कहेंगे डेड साइलेंस अर्थात शांति में बैठो। तुमको भी मालूम है हम आत्मा शांत स्वरूप है, हमारा स्वधर्म शांति है। दुनिया को पता ही नहीं, हम अपने स्वरूप में टिक जाते हैं, अपने स्वधर्म में टिक जाते हैं। हमारा स्वधर्म है शांत, हमारी आत्मा शांत स्वरूप है। उनको ये पता ही नहीं, इसलिए शांति मांगते हैं। आत्मा कहती है शांति चाहिए। आत्मा अपने स्वधर्म को भूली हुई है। वास्तव में आत्मा का धर्म ही शांत है। फिर आत्मा क्यों कहती है अशांति है? अशरीरी हो बैठ जाओ। वह तो हठ से प्राणायाम चढ़ा देते हैं तो जैसे मर जाते हैं। उसको कहा जाता है आर्टिफिशियल शांति। तुम बच्चों को पता है हमारा स्वधर्म शांत है। तुम आत्मा स्वराज्य ले रही हो। आत्मा ही सब कुछ बनती है। आत्मा बैरिस्टर बनती है। आत्मा कहती है हमको राज्य चाहिए। आगे भी राज्य लिया था बाप से, अब फिर से लेने आए हैं।
मनुष्य देह अभिमान में है तो दुख में है। जितना देह अभिमान में स्थित रहते हैं उतनी उनकी आत्मिक शक्ति क्षीण हो जाती है, इसीलिए दुख का अनुभव करते हैं। अभी तुम समझते हो कि हम आत्मा है, अपने परमपिता परमात्मा से स्वराज्य लेने आए हैं। तुम आत्मा को राजाई चाहिए। इस समय आत्मा स्वराज्य मांगती है बेहद के बाप से। श्री कृष्ण को तो स्वराज्य था, फिर गुम हो गया। अब बाप आकर तुम आत्माओं को राज्य देते हैं। इसको राजयोग कहा जाता है। परमपिता परमात्मा राजयोग सिखलाते हैं। मनुष्य देह अभिमानी होने के कारण कहते हैं मैं फलाना हूं, मैं देह को ही समझ लेता, हाँ, मैं देह को ही समझ लेते हैं। वास्तव में मैं आत्मा हूं, लेकिन दुनिया में इतना ज्ञान है जो वो मैं शब्द कहते ही देह समझ लेते हैं। तो बाबा कहे मैं देह को ही समझ लेते हैं, वास्तव में मैं, मैं आत्मा करती है। आत्मा कहती है मैं ये चीज उठाता हूं। फीमेल कहेगी मैं उठाती हूं। वास्तव में आत्मा तो मेल है, मैं आत्मा बाप का बच्चा हूं। आत्मा कहती है बाबा हम आपसे स्वराज्य ले रहे हैं। आत्मा को स्वराज्य देते हैं परमात्मा। भक्ति और ज्ञान में देखो कितना फर्क है। शिव का मंदिर भी होता है, सबसे जास्ती घंटे भी शिव के मंदिर में बजते हैं। उनको जगाते हैं, शिव बाबा को जगाते हैं। जगाते तो सबको है, सवेरे सवेरे बैंड बाजे बजते हैं। आजकल तो ऑटोमेटिक ढोल नगाड़े बजाते हैं। यहाँ बाप बच्चों को जगाकर देवता बनाते हैं। घंटे आदि बजाने की कोई बात नहीं। बाप कहते हैं तुमको स्वराज्य चाहिए तो पहले पवित्र बनो। एम ऑब्जेक्ट बुद्धि में रहती है। स्टूडेंट कहेंगे हम यह मैट्रिक पास करेंगे फिर यह करेंगे। संन्यासी चाहेंगे हमको शांति मिले। एक कहानी भी है ना, बाबा कहानी सुनाते, कौन सी? रानी के गले में हार पड़ा था, ढूंढती थी बाहर।
तो वह भी शांति को बाहर ढूंढते हैं, परंतु आत्मा तो स्वयं शांत स्वरूप है। आत्मा अपने स्वधर्म को भूल अपने को शरीर समझ बैठी है। बाप फिर स्मृति दिलाते हैं कि तुम आत्मा हो, तुम आत्मा ने चौरासी जन्म भोगे हैं। यह बातें दूसरा कोई समझा न सके। बाप कहते हैं तुम अपने जन्मों को नहीं जानते हो, मैं बताता हूं। तुम हो ब्रह्मा कुमार कुमारियां। बाप ने समझाया है सिवाय पवित्रता के ज्ञान की धारणा हो नहीं सकती। सिवाय पवित्रता के ज्ञान की धारणा हो नहीं सकती। कहते हैं ना, शेरनी के दूध के लिए सोने का बर्तन चाहिए, तो इसमें भी सोने का बर्तन चाहिए, अर्थात बुद्धि इतनी स्वच्छ चाहिए। आत्मा बाप को याद करने से सोना बन जाती है। बाप भी सच्चा सोना है। आत्मा बाप को याद करती है तो ज्ञान आ जाता है। तुम सच्चा सोना पवित्र थे, ये ज्ञान का असर किसको होता नहीं? हाँ, बाबा पूछते ये ज्ञान का असर किसको होता नहीं? बाप कहते हैं मैं तुम आत्मा को स्वराज्य देता हूं। यह स्वराज्य मिलेगा तब जब पुरानी सृष्टि का अंत और नई सृष्टि की आदि होगी। मनुष्य को हद की राजाई है, बेहद की राजाई मनुष्य को कभी मिलती नहीं। विश्व का मालिक बन न सके, तुम बनते हो बाप द्वारा। भगवान बाप को ही तुम्हारे चौरासी जन्मों का मालूम है। देवताएं अपने जन्मों को जान नहीं सकते, अगर जान जाए तो दुखी हो जाए। क्या सीढ़ी उतरते जाएंगे? राजाई का सुख ही गुम हो जाए। यहाँ तुमको पता है, जानते हैं कि हम आत्मा है, इसमें संशय की बात नहीं। एक दो से सुनकर वृद्धि होती जाती है। यह दैवी धर्म का झाड़ स्थापन हो रहा है। तुम समझ सकते हो यह हमारे ब्राह्मण कुल का आया हुआ है। इसने पूरी भक्ति की है, फिर बाप से वर्षा लेने आया है। ज्ञान पूरा होता है, फिर भक्ति शुरू होती है। ये किसको पता ही नहीं। मकान भी नया और पुराना होता है ना। कच्चे मकानों की आयु जरूर कम होगी। आजकल मकान बहुत पक्के बनाते हैं। बल अर्थक्वेक आदि हो तो भी मकान गिरे नहीं, नुकसान न हो, बहुत मजबूत बनाते हैं। फाउंडेशन जास्ती पक्का बनाते हैं।
अब फाउंडेशन पड़ रहा है किस चीज का? स्वराज्य का। आत्मा को 21 जन्मों के लिए राज्य मिलता है। यहाँ की राजाई तो कुछ है नहीं, इस दुनिया में तो कोई भी राजाई की बात ही नहीं। आज राजाई है, कल किसी ने चढ़ाई की, खलास। फाउंडेशन कोई का है नहीं, मनुष्य का भी फाउंडेशन नहीं। आज है कल मर जाए, कोई आधार ही नहीं है मनुष्य जीवन का। अभी तुम्हारा फाउंडेशन बाबा पक्का डाल देते हैं, जो 21 जन्म तुम राज्य भाग्य पाते हो, तुम्हारी राजाई का पक्का फाउंडेशन पड़ता है। तुमको कोई भी धरती का तूफान हिला ना सके, इतना मजबूत फाउंडेशन जो बाबा कहे कैसा भी धरती का तूफान आए, आसमान आए, मा, माया का तूफान आए, कोई भी हिला ना सके। तुमको कोई भी धरती का तूफान हिला न सके। गीता में भी कहते हैं बाबा हमको स्वराज्य देते हैं, जिसको कोई ले न सके, गिरा न सके, ऐसी बादशाही देते हैं जो जरा भी दुख की बात नहीं रहती। आत्मा को कितनी खुशी होनी चाहिए। निश्चय तो है ना, निश्चय नहीं है तो वो स्वर्ग में चलने के लायक नहीं। इतने ढेर ब्रह्मा कुमार कुमारियां वृद्धि को पाते रहते हैं। तो बाबा कहे पवित्रता के फाउंडेशन के साथ साथ निश्चय का फाउंडेशन भी मजबूत चाहिए, क्योंकि जितना निश्चय का फाउंडेशन मजबूत होगा उतना ही स्वर्ग में चलने के लायक होंगे। फिर बाबा कहे तुम जानते हो ज्ञान सागर पतित पावन हमको पढ़ाकर राजयोग सिखा रहे हैं। वह फिर कह देते कृष्ण ने सिखाया। ये कैसे समझे? शिव बाबा ने मनुष्य तन में आकर सिखाया। भारत ही पवित्र था, अब अपवित्र पतित है। देवताओं के आगे जाकर उन्हों की महिमा गाते हैं। शिव के आगे कभी ऐसा नहीं गाएंगे तुम सर्वगुण संपन्न सोले कला संपूर्ण हो। शिव की महिमा अलग है। वह ज्ञान का सागर, पतित पावन, सर्व का सदगति करने वाला, सर्व की झोली भरने वाला भोलानाथ। ऐसे बाप को सब भूले हुए हैं। परमपिता परमात्मा को बुलाते हैं कि आकर दुख हरो सुख दो। दुख हरता सुख करता तो एक ही है।
उनकी ही श्रेष्ठ मत है, वह है श्री श्री भगवान की मत, जिससे तुम बच्चे भी श्रेष्ठ बनते हो। गवर्नमेंट भी कहती है कि भ्रष्टाचारी दुनिया है, अब श्रेष्ठ कौन बनाए पता ही नहीं पड़ता है। समझते हैं साधु लोग बनाएंगे, परंतु वह तो श्रेष्ठ बना नहीं सकते। यह तो बाप का ही काम है ना। पहले एक राजा के हुक्म पर चलते थे, विश्व के अंदर पहले एक राजा के हुक्म पर चलते थे। सतयुग में तुमको वजीर आदि कोई भी नहीं है, बादशाह में भी ताकत रहती है, वजीर का नाम गाया ही नहीं जाता। बाबा कहे पहले तो बादशाह में भी ताकत रहती है, वजीर का नाम गाया ही नहीं जाता। तुम समझते हो हमने विश्व का मालिक बन राज्य चलाया था, ऐसे ही जाकर चलाना है जैसे चलाया था। बरोबर सतयुग में लक्ष्मी नारायण का राज्य था ना, हर एक को अपनी अपनी राजधानी मिलेगी। कृष्ण को अपनी राजधानी होंगी, दूसरे भी राजाएं होते हैं ना, कम से कम आठ तो है ना, फिर आठ है व एक सौ आठ है, आगे चल पता पड़ जाएगा। ऐसे नहीं कि जो पिछाड़ी में ज्ञान देना है वह भी देंगे, जो जिएंगे बाप ज्ञान देते रहेंगे, देना ही है। ड्रामा में नोंद है, परमात्मा का अभी पार्ट है, यह ज्ञान देने का पार्ट अभी नूंदा हुआ है। बाप कहते हैं आगे चल तुम बहुत समझने वाले हो, दिन प्रतिदिन समझाते रहते हैं। यह भी पता चले कि हम वहां राजधानी कैसे करते हैं, स्वयंवर कैसे होता है। तुम ध्यान में जाते हो, वैकुंठ में जाकर देखते भी हो कैसे वहां सोने के महल है, सोना ही सोना है। अपने को पारसपुरी में देखते हो, ध्यान में जब जाते हैं तो बाबा कहे अपने को पारसपुरी में देखते हो, सोने के ईंटों के मकान बन रहे हैं। समझते हैं थोड़ी ईंटें ले जाए। संदेशियां पहले जाती थी तो जब सोने के महल बन रहे होते हैं तो समझते थे थोड़ी ईंटें ले जाएंगे। फिर उतरते हो तो अपने को यहाँ देखते हो। मीरा भी ध्यान में अपने को रास करती थी।
कृष्ण के साथ है ना, तो मीरा भी ध्यान में अपने को रास करते कृष्ण के साथ देखती थी। तुम सूक्ष्म वतन में जाते हो, वहां हड्डी मांस नहीं होता, फरिश्ते बन जाते हैं। ब्रह्मा का भी सूक्ष्म शरीर देखने में आता है, यही फरिश्ता बन जाते हैं। तुम बगीचा आदि देखते हो, यह बाप साक्षात्कार कराते हैं। तुम कहते हो बाबा हमको शुभिरस पिलाते हैं, अब सूक्ष्म वतन में तो पिला न सके, लेकिन जैसे भासना बाबा देख दे देते हैं। फल फूल वैकुंठ में बड़े फर्स्ट क्लास होते हैं, सूक्ष्म वतन में तो बगीचा नहीं होगा। तुम बताते हो कि बगीचे में गए, फिर वहां प्रिंस था, वह तो वैकुंठ हो गया ना। वैकुंठ के वैभव यहाँ मिल न सके, वहां तो फर्स्ट क्लास वैभव होते हैं। बाप कहते हैं हम तुमको वैकुंठ का मालिक बनाते हैं, यहाँ तो दुखी दुख है। कोई ऐसा मनुष्य नहीं जो ऐसा न कहे कि हे भगवान दुख से छुड़ाओ। ऐसा कोई इंसान नहीं आज की दुनिया में। हर कोई को कोई ना कोई प्रकार का दुख जरूर है। दुख में ही याद करते हैं। कृष्ण के पुजारी कहेंगे कृष्ण कहो, हनुमान के पुजारी हनुमान की जय बोलेंगे। यहाँ बाप कहते निरंतर मुझ बाप को याद करो। ऐसा याद करो, कैसा याद करें जो अंत काल कोई की स्मृति न आए, बाबा के सिवाय और किसी की स्मृति न आए। काशी कलवट खाते थे, उसमें किए हुए पापों की ऐसी महसूसता आती है जैसे जन्म जन्मांतर की सजाएं भोगते हैं। बहुत पाप किए हैं, इसको कहा ही जाता है पाप आत्माओं की दुनिया। आत्मा पापी है, आत्मा ही बाप को बुलाती है। हे परमपिता परमात्मा, हे परमधाम के रहने वाले शिव बाबा, उनका असली नाम तो एक ही है, वह है आत्माओं का बाप। रुद्र के साथ शालिग्राम शब्द शोभता नहीं है, शिव और शालिग्राम शोभता है। शिव का मिट्टी का लिंग बनाते हैं तो शालिग्राम भी बनाते हैं। पतित पावन तो वही है ना। यहाँ यज्ञ भी रचते हैं। भारत सबसे ऊंच है, परंतु देवता धर्म को भूल गए हैं। तुम्हारा आदि सनातन देवी देवता धर्म है, वह तो चला आना चाहिए। हिंदू कोई धर्म थोड़ी है, देवता धर्म वाले ही सतो रजो तमो में आते हैं।
जब तमो में आ जाते हैं तो अपने को देवता कह नहीं सकते। वास्तव में हिंदू तो धर्म है नहीं, तो समझाया जाता है कि तुम देवी देवता बन सकते हो, आकर समझो। तो कह देते फुर्सत कहाँ है। जब कहते आकर समझो तो क्या कहते हैं, फुर्सत कहाँ है। बाप कहते हम तुमको अपना बनाते हैं शांति और सुख का वर्षा देने लिए। कोई परिवार आपस में इकट्ठे रहते हैं, बहुत प्यार से चलते हैं, सबकी कमाई इकट्ठी होती है, कोई हंगामा नहीं रहता। परंतु इनको स्वर्ग तो नहीं कहेंगे ना। भले कोई परिवार की सारी कमाई इकट्ठी होती है, पूरा घर इकट्ठा होके चलता है, कोई हंगामा नहीं रहता है, परंतु बाबा कहे इनको स्वर्ग तो नहीं कहेंगे ना। सतयुग में एक भी घर में बीमार दुखी होते नहीं, नाम ही है स्वर्ग, वहां सब सुखी रहते हैं। बाप से तुम सदा सुख का वर्षा लेने आए हो, तुमको ज्ञान मिला है। कहते हैं बाबा आप पतित पावन हो, हमको भी पावन बनाओ। बाप के साथ तुम बच्चे भी खुदाई खिदमतगार हो। अच्छा अच्छा, मीठे मीठे सिकीलते बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम सब रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते नमस्ते। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। aaj ki murli से धारणा के लिए मुख्य सार है। पहली पॉइंट, स्वराज्य लेने के लिए पवित्रता का फाउंडेशन अभी से मजबूत करना है। जैसे बाप पतित पावन है, ऐसे बाप समान पावन बनना है। दूसरी पॉइंट, अपने शांत स्वधर्म में स्थित रहना है। जितना हो सके देह अभिमान छोड़ देही अभिमानी रहना है। डेड साइलेंस अर्थात अशरीरी रहने का अभ्यास करना है। आज का बाबा का मीठा वरदान है, अपने अनादि आदि स्वरूप की स्मृति से निर्बंधन बनने और बनाने वाले मर्जीवा भव। अपने अनादि आदि स्वरूप की स्मृति से निर्बंधन बनने और बनाने वाले मर्जीवा भव।
जैसे बाप लोन लेता है, बंधन में नहीं आता है, ऐसे आप मर्जीवा जन्म वाले बच्चे शरीर के संस्कारों के स्वभाव के बंधनों से मुक्त बनो। बाबा कहे जब चाहे जैसे चाहे वैसे संस्कार अपने बना लो। जैसे बाप निर्बंधन है ऐसे निर्बंधन बनो। मूल वतन की स्थिति में स्थित होकर फिर नीचे आओ। अपने अनादि आदि स्वरूप की स्मृति में रहो। अवतरित हुई आत्मा समझकर कर्म करो तो और भी आपको फॉलो करेंगे। मैं अवतरित हुई आत्मा हूं, ये समझकर कर्म करो तो और भी आपको फॉलो करेंगे। आज का बाबा का मधुर स्लोगन है, याद की वृत्ति से वायुमंडल को पावरफुल बनाना, यही मनसा सेवा है। मनसा सेवा किसको कहा जाता? याद की वृत्ति से वायुमंडल को पावरफुल बनाना, यही मनसा सेवा है। अच्छा, ओम शांति।
To watch Peace of Mind channel videos on YouTube, subscribe us on youtube.com slash TV Peace of Mind. Just a click for a peaceful life.